दोस्तों, लोकी की टीवी सीरीज देखने के बाद हम लोग की मल्टीवर्स की क्यूरियोसिटी और बढ़ गई है, लेकिन इस क्यूरियोसिटी को शांत करने अभी मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस काफ़ी आगे है, यानी हम लोग को उसका वेट करना पड़ेगा। लेकिन इतना ही नहीं दोस्तों, भले लाइव एक्शन हम लोग मल्टीवर्स ना देख पाए, लेकिन हाँ एनिमेशन में ऐसा पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि 11 अगस्त को आ रही है what if. हाँ, भले ये कोई लाइव एक्शन टीवी सीरीज नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये स्टोरी कमाल की होगी और इसके जो कॉन्सिक्वेंसेज हैं वो फेज फोर की आगे की मूवीज को भी अफेक्ट करेंगे, जैसे कोई बाकी टीवी सीरीज करती है। आज सब हम लोग समझेंगे और ये भी पता करेंगे इसमें कौन से वो कैरेक्टर हैं जो कि आगे जाके हम लोग को लाइव एक्शन के रूप में दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों, कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके ये बताइए, थोड़ा मुश्किल है आंसर बताना, कि यहाँ पे आपको मौका मिले या तो आप हल्क सोलो फिल्म देख सकते हैं या फिर आयरन मैन 4, तो आप क्या देखना पसंद करेंगे। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBook Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। यहाँ पर दोस्तों एपिसोड 1 का जो टाइटल है what if Peggy Carter takes super soldier serum. अब यहाँ पे लेकिन marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में ये काम स्टीव रॉजर्स करते हैं और यहाँ पर आप लोग नोटिस किए होंगे यहाँ पर स्टीव रॉजर्स के पास एक आयरन मैन मार्क 1 का आर्मर है, लेकिन उस समय तो हावर्ड स्टार्क वहाँ मौजूद थे और असल में सिनेमैटिक यूनिवर्स में मार्क 1 को पहली बार टोनी स्टार्क ने क्रिएट किया था। यानी वहाँ पे हावर्ड स्टार्क पहले थे जो कि आर्मर्स पे काम करते थे, क्योंकि यहाँ पे स्टोरी अलग तरीके से काम कर रही है इसलिए ये सब दिखाया जा रहा है। लेकिन उससे भी इम्पोर्टेंट ये बात है कि यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज की जो स्टोरी है जिसमें एक ईवल बन गए हैं जो कि डार्क मैजिक का यूज़ कर रहे हैं, उनको दिखाया गया है पैगी कार्टर के साथ कम्युनिकेट करते हुए। यानी दोस्तों जितने भी एपिसोड हैं वो सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और आगे जाके जब इनकी एंडिंग होगी तो इनमें से कुछ कैरेक्टर्स हम लोग को लाइव एक्शन मूवी में दिखाई देंगे और वो मूवी होगी मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस की। अब यहाँ पे उसमें एक विलन भी रिवील हुआ है जो कि उस मूवी में आ सकता है, जो कि है शूमा गोराथ। आप लोग एक सीन देखे होंगे जहाँ पर पैगी कार्टर से फाइट कर रहा है। अब यहाँ पे शूमा गोराथ असल में तो डॉक्टर स्ट्रेंज का विलन है, लेकिन यहाँ पे इन दोनों के बीच में कोई कम्युनिकेशन है तो ज़रूर इसका सामना पैगी कार्टर के साथ भी हुआ होगा। लेकिन ये तो पहले की कहानी दिखाई जा रही है, जैसे कि हुआ था कैप्टन अमेरिका फर्स्ट एवेंजर में, लेकिन उसके बाद की कहानी हम लोग को दिखाई जाएगी कि रिलेटेड होगी आयरन मैन मूवी से। यहाँ पर आप लोग को पता होगा कि टोनी स्टार्क कभी आयरन मैन बन नहीं पाया, क्योंकि एग्जैक्ट मोमेंट पे यहाँ पे किल मॉन्गर की हेल्प कर देता है और यहाँ पे वो दोनों अच्छे दोस्त भी बन जाते हैं। लेकिन दोस्तों ये जो स्टोरी है ये कैप्टन कार्टर के यूनिवर्स में नहीं बल्कि किसी और मल्टीवर्स में चल रही होगी और यहाँ पे आगे जाके इन सभी मल्टीवर्स में क्लैश हो सकता है। लेकिन ये सिर्फ एनिमेशन लेवल पे नहीं हो रहा बल्कि लाइव एक्शन पे हो रहा है। यहाँ पर दोस्तों टॉम हिडलस्टन ने पहले क्लियर कर दिया है कि जो what if है वो काफ़ी इंपैक्ट डालेगी marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स के फेज 4 में। यानी दोस्तों इस टीवी सीरीज के एंड तक हम लोग समझ जाएंगे कैसे ये Doctor Strange multiverse of madness को और अच्छे से समझाने की कोशिश करेगी, क्योंकि कॉन्सेप्ट पहले लोकी की टीवी सीरीज से शुरू हुआ है, लेकिन उसको समझने के लिए हम लोग को what if की टीवी सीरीज देखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट एपिसोड होगा जो कि ऑडियंस के होश उड़ा देगा, वो है अल्ट्रॉन और विजन का एक साथ कंबाइन होके इन्फिनिटी स्टोन कलेक्ट करके दुनिया पे राज करना। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग एनिमेटेड सीरीज देखे होंगे तो एवेंजर्स का सामना थेनोस से हुआ था, लेकिन यहाँ पे थेनोस के पास इन्फिनिटी स्टोन आ गए थे, इसलिए थेनोस को हराना काफ़ी मुश्किल था। अब यहाँ पे कोई रिवर्स स्नैप की टेक्नोलॉजी नहीं काम कर रही थी क्योंकि एवेंजर्स पास्ट में नहीं गए थे, लेकिन उनके पास एक स्पेशल वेपन था जो कि हावर्ड स्टार्क ने क्रिएट किया था, जिसका नाम था आर्सेनल। अब यहाँ पे उसकी एंट्री हो सकती है what if की टीवी सीरीज में। और यहाँ पे दोस्तों इस एंड्रॉयड की खासियत यह है कि ये एनर्जी को ऑब्जॉर्ब कर सकता है, फिर चाहे ये किसी भी लेवल की हो। और यहाँ पे ये एनिमेटेड सीरीज में थेनोस की इन्फिनिटी स्टोन्स की एनर्जी को ऑब्जॉर्ब कर लिया था और एवेंजर्स की काफ़ी हेल्प की थी। लेकिन दिक्कत तब आई थी जब इसे ओवर पावर कर लिया अल्ट्रॉन। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे अगर आप लोग एवेंजर्स एज ऑफ अल्ट्रॉन में देखे होंगे कि कैसे अल्ट्रॉन जार्विस को खत्म करने की कोशिश किया था, लेकिन जार्विस बच गया था। बाद में ये अपने आप को इवॉल्व करने के चक्कर में विजन को क्रिएट कर देता था, लेकिन जहाँ तक वो अपने एआई ट्रांसफर कर पाया किया, लेकिन उसके बाद यहाँ पे एवेंजर्स विजन की बॉडी को ले गए और उसमें जार्विस का प्रोग्राम इंसर्ट कर दिया। लेकिन दोस्तों यहाँ पे what if में सब कुछ अलग हो गया है। यहाँ पे भले हम लोग देख सकते हैं विजन को अपने माइंड से इन्फिनिटी स्टोन हटाते हुए, लेकिन यहाँ पे आगे जाके ये और अल्ट्रॉन कंबाइन हो जाएंगे। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे विजन को जो कि अल्ट्रॉन का आर्मर पहना है, उसकी आर्मर में कुछ इन्फिनिटी स्टोन्स भी लगे हुए हैं। ये कहानी आगे जाके काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। लेकिन फिर आप लोग सोच रहे होंगे इसका मतलब क्या है, what if की टीवी सीरीज में हम लोग को थेनोस नहीं दिखाई देगा? तो नहीं, ऐसा नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि यहाँ पे जॉश ब्रॉलिन भी थेनोस की वॉइस ओवर कर रहे हैं और यहाँ पे थेनोस का इन्वॉल्वमेंट होने वाला है। हाँ, अभी तक ट्रेलर में हम लोग को गमोरा दिखाई दी है जो कि थेनोस की तरफ से काम भी करेगी। उसने थेनोस का आर्मर पहना है और उसके पास थेनोस की डबल एज शॉट भी है, लेकिन अभी तक हम लोग को थेनोस नहीं दिखाई दिया है। और जाहिर सी बात है इस बार थेनोस का सामना एवेंजर्स से नहीं होगा, बल्कि होगा अल्ट्रॉन विजन जिसके पास इन्फिनिटी स्टोन है। अब यहाँ पे आप लोग अल्ट्रॉन के माइंड को समझ सकते हैं कि उसका काम क्या था। जैसे उसने कुछ समय बिताया वो समझ गया कि पूरी दुनिया को ख़त्म करना कितना ज़रूरी है, लेकिन उससे पहले एवेंजर्स और विजन मिलकर उसके प्लान को ख़त्म कर देते थे। लेकिन अब उसके पास इन्फिनिटी स्टोन है, तो यहाँ पे जितने भी कैरेक्टर्स हम लोग को एनिमेशन वर्जन में दिखाई दे रहे हैं उनका कोई ना कोई रोल हम लोग को लाइव एक्शन में आगे जाके दिखाई दे सकता है, चाहे वो कोई भी मूवी हो। जैसे कि अगर हम लोग बात करें स्पाइडरमैन नो वे होम की, तो आप लोग ने अभी एक्शन फिगर से समझ लिया होगा कि स्पाइडरमैन के पास आयरन मैन की टेक्नोलॉजी तो है, लेकिन यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज का मैजिक भी आएगा और what if की टीवी सीरीज में ऐसा हो रहा है। उसके अलावा दोस्तों हम लोग समझ लेते हैं कि यहाँ पे डॉक्टर स्ट्रेंज इविल बन गए हैं और उनका सामना अपने ही एक वर्जन से हो रहा है। और यहाँ पे दोस्तों मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस में ऐसा पॉसिबल हो भी सकता है। तो ऑल टुगेदर दोस्तों what if की टीवी सीरीज हम लोग को ये समझाना चाह रही है कि हम लोग जो करंट marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स है वो काफ़ी लेवल तक अफेक्ट होने वाला है, क्योंकि दोस्तों अभी तो भले ही एनिमेशन रूप में बना हो, लेकिन क्या पता आगे जाके जब इसका सीजन टू आएगा, क्योंकि अभी दस ही एपिसोड है और marvel मूवीज ट्वेंटी के ऊपर बन चुकी है, तो यहाँ पे हर एक मूवी का एक ऑल्टरनेट शो भी हो सकता है। तो हो सकता है आगे जाके अगर ये ऑडियंस को और अच्छा लगे तो लाइव एक्शन के रूप में भी आ सकता है। वैसे दोस्तों ये what if TV series की हाइप और बढ़ सकती है अगर इसमें secret cameo हो, वो भी डेडपूल का, क्योंकि आप लोग देखे होंगे अभी रायन रेनॉल्ड्स डेडपूल बनकर फ्री गाय के ट्रेलर पे रिएक्शन दे रहे थे। यहाँ पर उनके साथ जो गेस्ट था वो कॉर्क था। इसका मतलब ये क्लियर हो जाता है कि वो ऑफिशियली marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स का पार्ट बन गए हैं, तो यहाँ पे उन्हें what if में भी आ जाना चाहिए। और दोस्तों आपको पता है जब रायन रेनॉल्ड्स का वो वीडियो आया था तो यहाँ पे ह्यू जैकमैन ने कमेंट किया था कि चार मिनट के वीडियो में डेडपूल ने एक भी बार उसका रेफरेंस नहीं दिया। तो यहाँ पर दोस्तों इनडायरेक्ट में वो भी क्लियर करना चाह रहे हैं कि शायद वो भी वापस आ सकते हैं marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में। और आप लोग तो जानते होंगे अभी कुछ दिन पहले उनकी मुलाकात हुई थी केविन फैगी से भी, तो क्या पता वो कोई ऐसी मूवी में आए जिसे ऑडियंस बिल्कुल एक्सपेक्ट ना कर रही हो, जैसे कि मल्टीवर्स ऑफ मैडनेस। अभी यहाँ पे कुछ महीने पहले जब तीन स्पाइडरमैन की हाइप नहीं बनी थी तो उस समय ये कहा जा रहा था कि डॉक्टर स्ट्रेंज म्यूटेंट्स के वर्ल्ड को विजिट करेंगे और यहाँ पे वो प्रोफेसर चार्ल्स ज़ेवियर से मिलेंगे, डेडपूल से और यहाँ तक कि वोल्वरिन से भी। और यहाँ पे वो एक टीम का पार्ट भी है जहाँ पे म्यूटेंट्स, उसके बाद नेबर और यहाँ तक कि आयरन मैन भी है। और हम लोग को आगे जाके वो टीम किसी ऑल्टरनेट रियलिटी में देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों इसकी शुरुआत what if की टीवी सीरीज से भी हो सकती है, यानी दोस्तों उसमें हम लोग को कुछ म्यूटेंट्स भी दिखाई दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों what if के एंड होने के बाद अभी 2021 में हम लोग को दो और टीवी सीरीज दिखाई जाएगी, जो कि है हॉकआई और मिस marvel. सबसे पहले अगर हम लोग बात करें मिस marvel की, तो इसमें यह कहा जा रहा है कि मिस marvel की जो सुपर पावर है वो किसी एक्सपेरिमेंट की वजह से नहीं मिलेगी, बल्कि मैजिक की वजह से होगा। अब ये मैजिक किसका है, क्या ये वांडा का है कि डॉक्टर स्ट्रेंज का, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। और आप लोग तो जानते होंगे अब तक कि यहाँ पे खबर आ गई है हॉकआई की टीवी सीरीज में येलेना का भी केमियो होगा। लेकिन दोस्तों अगर रही बात इन दोनों टीवी सीरीज के रिलीज डेट की, तो ये अभी तक हम लोग को नहीं पता चला है। अभी इसका ट्रेलर भी नहीं आया है। हो सकता है ये सब हो शैंगची के बाद या फिर इटर्नल्स मूवी से पहले, क्योंकि अब marvel स्टूडियोज के पास काफी प्रोजेक्ट है 2021 के लिए और हम लोग को इस सब का वेट करना पड़ेगा। लेकिन अभी सबसे ज्यादा एक्साइटमेंट है स्पाइडरमैन नो वे होम के लिए। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी what if की टीवी सीरीज से। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज इस पर्टिकुलर टॉपिक पे, अपने व्यूज जरूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।